आप लोगों का स्वागत है हमारे यूटू चैनल पर आज हम बात कर रहें पिंकाई की इसके लिए आपको शुरुआत में अगर तुरंत अगर सिम्टम दिखाई देते हैं तो मेडिसिन लेना चालो कर दीजिए ये रोग थोड़ा खतरनाक है वैसे कोई वैसे तो ये सामान हूँ समस्या है कितना नहीं लेकिन इसमें पीड़ा वहुत होती है और यही होता कितनी जल्ली हम सही हो जाएं तो उससे बढ़िया है कि हाप पहले से आप मेडिसिन लेने लगे है या आते हों ठीक है और आपको लगे कि हाँ आपको भी हो जाएगा तो उससे बढ़िया है आप पहले सही मेडिसीन लेने लगे आखें आना या पिंकाई आखों से जुड़ी ऐसी ही एक सामाने समस्या है जिसे मेडिकल की भासा में कंजक्टिव आइटिस कहते हैं लेकिन कई लोगों के कंजक्टिव आइटिस के कारण गंभी लक्षण दिखाई देते हैं इसलिए कह रहे हैं कि अगर सुरुवात में अगर आपको लक्षण दिखाई दे रहे हैं तो सुरुवात में जो मेडिसीन बता रहे हैं वो आप लेनी तुरंत उपचार की जरूरत है बैसे तो ये समर्शा किसी को भी हो सकती है लेकिन गरम और नम बातावरण में इसके होने का खत्रा अधिक होता है क्योंकि समय इसलिए नमी के कारण गर्मी भी हो रही है और नमी के कारण ये ज़्यादा दिन तक ठिका रहता है इसलिए आप मेडिसिन लेना चालू कर दिए दो मेडिसिन लेनी है पहली तो एकोनाइट दूसरी इफ्रेशिया इनके जो सिम्टम है आखों से पानी गिरना आखाना आख का लाल होना और आखे फूल जाती हूं ये तो थोड़ा और आगे हो गया है हम तो ये कह रहे हैं अगर आपके आखों से अगर पानी आने लगे और आपको लगे कि हमें हो गया है तो आप ये पहले से ही चालू कर दीजिएगा इसके लिए कोनाइट बहुत ही बड़ी हा मेडिसीन है और इसे बारी बारी से लीजिएगा और इसको दिन में तीन से चार वार लीजिएगा पांच वार भी कर सकते हैं जैसे भी आपको लक्षण दिखाई देते हैं और अगर आपको हो चुका है तो आपको और मेडिसिन बताएंगे और ये तो सुरुवाती अवस्था में अगर हुआ है तो उसके लिए है एकोना एक 30 पावर में और इफ्रेसिया 30 पावर में लेना है और इसकी दोनों की पिक्चर हम लगा देंगे आप लोग देख लीजिएगा और होमोपेथिक क्लिनिक या मेडिकल इस्टोर से ले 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 आप लोग फार्मेसिसे यह बहुत ही बड़ी है मेडिसीन है और जो आगे वीडियो बनाएंगे वो थोड़ा लंबा होगा और इसमें आईड्रोप के बारे में भी बताएंगे और भी एक दो मेडिसीन है जो उसमें अच्छा काम करेंगी जो अगरा गंभीर लक्षण हो गए हो ठीक है आप स्वास्त रहिए यही हमारी कामना है में सपोर्ट करने के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जलूर करें